नमस्कार बहनों, techlagao anganwadi में मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज जैसे कि ये थंबनेल में हमारे आपने देख ही लिया होगा कि पैंसठ दिन जो आंगनवाड़ी केंद्र बंद रहने वाले हैं इस साल 2023 में, वो कौन-कौन से दिन बंद रहने वाले हैं। टोटल पैंसठ दिन जो आपके त्योहार हो गए, जैसे मौसम की अनुकूलता को देखते हुए वो छुट्टियां तो आपको अलग से मिल सकती हैं, उसके बारे में बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे कि जैसे कोई त्योहार पड़ गया आपका, होली, दिवाली, बसंत पंचमी, ये सारे त्योहारों पे कुल कितने दिनों की छुट्टी होगी, कौन-कौन से दिन अ, केंद्र खुला रहेगा, इस सभी पर आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगी कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि और भी बहनों को पास, के पास ये पहुँच सके, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पे वसंत पंचमी है 26 जनवरी को, एक दिन की छुट्टी। फिर महाशिवरात्रि है, उसमें भी एक दिन की छुट्टी। होली है, ईद है, बकरीद है, मुहर्रम है, कृष्ण जन्माष्टमी है, तीज है, जितिया है, इन सब में आपको एक दिन की छुट्टी मिलेगी। दुर्गा पूजा में दो दिन की छुट्टी मिलेगी जो कि 23 एवं 24 अक्टूबर 2023 को होगा। दिवाली, भैया दूज, छठ पर्व, इन सब पे आपको एक एक दिन की छुट्टी मिलेगी। अब बात करते हैं कि वर्ष 2023 में आंगनवाड़ी केंद्र संचालन दिवसों की संख्या, तो कुल 300 दिनों आंगनवाड़ी संचालित किए जाएंगे। इसमें जो सर्दियां की छुट्टी और ऐसा वैसा अवकाश है इसमें शामिल नहीं किया गया है। रविवार आपके 52 दिन पड़ेंगे, बावन दिन। आंगनवाड़ी केंद्रों में अवकाश कुल 13 दिन, तो अगर कुल छुट्टी मिलाएं हम तो टोटल पैंसठ दिन होता है। बावन प्लस तेरह पैंसठ, ठीक है। तो जब 300 दिन, जब साल में 365 दिन होते हैं और 300 दिन आपके आंगनवाड़ी केंद्र संचालित होंगे तो बचा कितना? पैंसठ दिन बचा, पैंसठ दिन आपकी छुट्टियां होंगी। इसका PDF अगर आपको चाहिए होगा तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, उसकी चिंता मत करिएगा आप लोग। कमेंट करके बस मुझे बताइए कि आप लोगों को PDF चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। हमें इस साल के एंड तक, आखिरी तक दस हज़ार सब्सक्राइबर पूरे करने हैं। अपने techlagao anganwadi फैमिली को दस हज़ार लोगों को तक बनाना है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करवा दीजिए अपने जान पहचान के लोगों से। ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ, पोषण ट्रैकर से रिलेटेड वीडियोस लाती रहती हूँ, तो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।